जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों 30 जनवरी 2021 को बुध ग्रह वक्री हो चुके हैं। तो बुध ग्रह के वक्री होने के कारण 12 में से 7 राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। वहीं अन्य राशि वालों के लिए यह समय सामान्य लाभ देने वाला होगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएँ, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो ग्रहों में राजकुमार कहे जाने वाले बुध ग्रह 30 जनवरी 2021 को रात्रि नौ बज के सोलह मिनट पर कुंभ राशि में गोचर कर चुके हैं। इसी अवस्था में ये 4 फरवरी को रात्रि दस बज के अड़तीस मिनट पर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। मकर राशि में ही गोचर करते हुए 21 फरवरी को प्रातःकाल छह बज के अट्ठारह मिनट पर फिर मार्गी हो जाएंगे और 11 मार्च को बुध ग्रह दोपहर बारह बज के अट्ठाईस मिनट पर पुनः कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो किसी भी ग्रह के वक्री होने का मतलब होता है व्यक्ति से मुंह मोड़ लेना, उल्टा चलना और स्वभाव के विपरीत कार्य करना और जिस कार्य को सुचारू रूप से चला रहे थे उसमें बाधाएं उत्पन्न करना, उस ग्रह से संबंधित कार्य, व्यापार या शिथिलता उसमें पड़ जाना आदि आदि अनेक क्रम इसके होते हैं। तो इनके वक्री होने के परिणाम स्वरूप नेताओं में आपसी आरोप प्रत्यारोप का दौर तेज हो जाता है और एक दूसरे के प्रति उनकी भाषा अभद्रता की सारी सीमाएं लांघ जाती है। तो मिथुन एवं कन्या राशि के स्वामी बुध ग्रह कन्या राशि में ही उच्च राशिगत तथा मीन राशि में नीच राशिगत संज्ञक माने गए हैं। इनके वक्री होने का सभी बारह राशियों पर विशेष प्रभाव पड़ता है। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार बुध ग्रह के वक्री होने से आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से लाभ भाव में वक्री होने के कारण बुध ग्रह धन आगमन में कुछ बाधाएं उत्पन्न करेंगे। इस समय में आप किसी को उधार धन आदि देंगे तो वह समय पर आपको नहीं मिल पाएगा और परिवार के वरिष्ठ सदस्यों तथा भाइयों से मतभेद इस दौरान हो सकता है। विनम्र व्यवहार रखने की कोशिश आप अवश्य करें। विद्यार्थी वर्ग को शिक्षा प्रतियोगिता में आशातीत सफलता प्राप्त होगी, इसलिए बड़ी कामयाबी के लिए थोड़ा प्रयत्न आपको करना चाहिए, परिश्रम करना चाहिए और संतान के दायित्व की पूर्ति आप कर पाएंगे। नव दंपति के लिए संतान प्राप्ति एवं नए कार्य की शुरुआत के लिए समय काफी उत्तम माना गया है। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आपकी राशि के अनुसार आपकी राशि से कर्म भाव में वक्री बुध कार्य व्यापार में थोड़ी बाधाएं उत्पन्न करेंगे। हो सकता है कि जितना आप मेहनत करें उतना पारितोषिक यानी परिणाम आपको अच्छा नहीं मिले। उच्च अधिकारियों से संबंध बिगड़ने बिल्कुल नहीं दें और भावनाओं में बह करके कोई निर्णय आप नहीं लें। जमीन जायदाद प्रॉपर्टी से जुड़े कार्यों का निपटारा होगा।
मकान वाहन के क्रय से संबंधित संकल्प आपके पूर्ण हो पाएंगे। माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। मित्रों तथा संबंधियों के द्वारा कोई अप्रिय समाचार मानसिक अशांति आपको दे सकता है। इस समय अवधि में आपको थोड़ा धैर्य धारण करने की आवश्यकता ज्यादा रहेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार बुध ग्रह के वक्री होने से आपकी राशि पर इस प्रकार से प्रभाव पड़ेगा कि आपकी राशि से भाग्य भाव में वक्री हुए बुध धर्म कर्म के मामलों में कुछ उदासीनता ला सकते हैं। फिर भी विदेशी कंपनियों में सर्विस के लिए किया गया आवेदन आपके लिए सफल हो सकता है या कहीं दूर जाकर आप व्यापार व्यवसाय करते हैं तो उसमें इस दौरान आपको विशेष लाभ मिल सकता है। साहस पराक्रम की वृद्धि आप में होगी और आपके द्वारा लिए गए निर्णय तथा किए गए कार्यों की सराहना ज्यादा होगी। विदेशी या दूर नागरिकता के लिए किया गया आवेदन कुछ समय आपका उसमें लग सकता है और तरक्की के मामलों में थोड़ा इंतजार आपको करना पड़ेगा। प्रतियोगिता आदि में बैठने वाले विद्यार्थी वर्ग के लिए अधिक मेहनत करने का समय रहेगा। आप जितनी अधिक मेहनत करेंगे उतनी अच्छी सफलता आपको मिल पाएगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से अष्टम भाव में वक्री बुध स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव डालेंगे। चर्म रोग, दवाओं में रिएक्शन आदि से आपको बचना होगा। हड्डियों से संबंधित चोटों से सावधान आपको रहना होगा। कार्य क्षेत्र में झगड़े विवाद से दूरी बनाए रखें, बेहतर होगा। कार्य संपन्न करें और सीधे अपने घर आएं। अपने काम से काम रखें तो बेहतर होगा। कोर्ट कचहरी के मामले आप बाहर ही सुलझा लें तो बेहतर होगा। इन सब के बावजूद आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा। काफी दिनों का दिया हुआ धन वापस मिलने की उम्मीद ज्यादा रहेगी। किसी महंगी वस्तु का क्रय आप कर सकते हैं या नई वस्तु की खरीदारी इस समय आप कर सकते हैं। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से सप्तम भाव में वक्री बुध मिला जुला फल आपको देगा। आर्थिक तंगी का सामना आपको करना पड़ेगा। कार्य व्यापार में षड्यंत्र का शिकार आप हो सकते हैं, इसलिए आपको सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। दैनिक व्यापारियों के लिए समय काफी अनुकूल रहेगा, किंतु यह अवधि साझा व्यापार यानी पार्टनरशिप में व्यापार करने से बचने की रहेगी। शादी विवाह से संबंधित वार्ता में थोड़ा विलंब होगा। ससुराल पक्ष से मतभेद पैदा बिल्कुल नहीं होने दें। केंद्र अथवा राज्य सरकार के विभागों में प्रतीक्षित पड़े हुए कार्य को कुशल रणनीति के तहत निपटाएं, अन्यथा उनमें ज्यादा विलंब हो जाएगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से शत्रु भाव में गोचर करते हुए बुध ग्रह गुप्त शत्रुओं की वृद्धि ज्यादा करेंगे। आपके अपने ही लोग नीचा दिखाने की आपको कोशिश कर सकते हैं, ऐसे में आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। ऐसे में कोर्ट कचहरी से संबंधित मामले बाहर सुलझा लें तो बेहतर होगा। अपनी योजनाओं तथा रणनीतियों को गोपनीय रखते हुए कार्य करेंगे तो काफी आप सफल रहेंगे।
किसी को भी अधिक धन उधार आप नहीं दें, अन्यथा आर्थिक हानि की संभावना ज़्यादा रहेगी। स्वास्थ्य के प्रति आपको चिंतनशील रहना चाहिए। विदेशी या दूर कंपनियों में नौकरी तथा नागरिकता के लिए किया गया प्रयास आपके लिए सफलतादायक रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से पंचम भाव में गोचर करते हुए बुध ग्रह का वक्री होना विद्यार्थी वर्ग के लिए एक अलग तरह की चुनौती रहेगी। जब तक बुध वक्री रहेंगे, आपको पढ़ाई में और अधिक मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी ताकि परीक्षा में आप अच्छे अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। संतान संबंधी चिंता आपको परेशान कर सकती है। नव दंपति के लिए संतान प्राप्ति का प्रादुर्भाव का योग है। प्रेम संबंधी मामलों में विवाद और उदासीनता बिल्कुल नहीं आने दें। परिवार के वरिष्ठ सदस्यों तथा भाइयों से मतभेद आपके दूर होंगे, आय के साधन आपके बढ़ेंगे। इस दौरान आपका आर्थिक पक्ष काफी मजबूत रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से चौथे भाव में गोचर करते हुए बुध ग्रह सामान्य फलदायक रहेंगे, क्योंकि इस भाव में यह वैसे भी उदासीन रहते हैं। पारिवारिक कलह एवं मानसिक अशांति का सामना इस दौरान आपको करना पड़ सकता है। माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। जमीन जायदाद प्रॉपर्टी से जुड़े मामलों का निपटारा होगा। मकान तथा वाहन आदि का क्रय आप करना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। यात्रा आप सावधानी पूर्वक करें, किसी सामान के खोने की आशंका ज्यादा रहेगी। अपनी ऊर्जा शक्ति का पूर्ण उपयोग करते हुए काम करेंगे तो काफी आप सफल रहेंगे। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से पराक्रम भाव में वक्री बुध का प्रभाव आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला होगा। यद्यपि अपने साहस और पराक्रम पे के बल पर आप कठिन परिस्थितियों पर आसानी से विजय प्राप्त कर लेंगे, किंतु कई बार आलस्य की अधिकता जो आपके लिए नुकसानदायक साबित होगी, इसके प्रति चिंतनशील आप रहें। भाइयों से मतभेद पैदा नहीं होने दें। धर्म कर्म में गहरी रुचि आपकी बढ़ेगी। सामाजिक पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। विदेशी दूर कंपनी आदि में सर्विस के लिए किया गया आवेदन या विदेशी नागरिकता के लिए यदि आपने आवेदन किया है तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। यह समय आर्थिक रूप से आपके लिए बेहतर साबित होगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से धन भाव में वक्री हुए बुध ग्रह आपकी भाषा शैली में कठोरता ला सकते हैं। अपनी जिद एवं आवेश को नियंत्रित रखते हुए काम करेंगे तो पूर्णतः आप सफल रहेंगे। जमीन जायदाद से जुड़े जुड़े मामलों का निपटारा होगा। मकान अथवा वाहन का क्रय करना चाहें तो संकल्प आपका पूरा होगा। काफी दिनों का दिया गया धन प्राप्त होने की उम्मीद रहेगी। गुप्त शत्रुओं से आपको सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। कोर्ट कचहरी के मामले बाहर ही सुलझा लें, बेहतर होगा। परिवार में अलगाव की स्थिति पैदा बिल्कुल नहीं होने दें। यह समय आर्थिक रूप से आपके लिए काफी मजबूत साबित होगा। अगली राशि है कुंभ।
कुंभ राशि वालों के अनुसार आपकी राशि में वक्री हुए बुध कहीं ना कहीं मानसिक रूप से आपको परेशान करेंगे। पारिवारिक रूप से कुछ कलह उत्पन्न हो सकते हैं। इस समय ग्रह योग विपरीत हो सकते हैं। इस समय आपको किसी के बहकावे में आकर कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए। कार्य बाधाएं भी रहेगी, लेकिन कुछ काल के पश्चात स्वतः हल हो जाएगी। विद्यार्थियों अथवा प्रतियोगिता परीक्षा आदि में बैठने वाले छात्रों के लिए वक्री बुध अनुकूल परिणाम देने वाला होगा। प्रेम संबंधी मामलों में प्रगाढ़ता आएगी। प्रेम विवाह करना चाहे तो अवसर अनुकूल रहेंगे। वहीं नव दंपत्ति के लिए यह समय काफी अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन भी आपका सुखमय रहेगा और आर्थिक पक्ष भी इस समय आपका बेहतर बना रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आपकी राशि से व्यय भाव में गोचर करते हुए बुध ग्रह अत्यधिक भागदौड़ और खर्च का सामना आपको करवाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप आर्थिक मंदी आपको आ सकती है। सावधान आपको रहना चाहिए। विवाह संबंधित वार्ता में थोड़ा विलंब हो सकता है। केंद्र अथवा राज्य सरकार के विभागों में प्रतीक्षित पड़े कार्य कुछ परेशानी के बाद हल हो जाएंगे। यात्रा देशाटन का लाभ आपको मिलेगा। विदेशी नागरिकता के लिए यदि आपने आवेदन आदि किया है तो सफलता मिलेगी। झगड़े विवाद से दूरी बनाए रखें। कोर्ट कचहरी के मामले जो है बाहर ही सुलझा ले तो बेहतर होगा। प्रेम पूर्ण व्यवहार करें, ईमानदारी से काम करें तो यह समय आपके लिए उत्तम रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।